हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। मेरा नाम है अभय और शक्ल आपको दिखाई दी है क्योंकि आप वॉइस सुनते रहते थे। INDUSTRIAL RELATIONS और ईपीएफओ, पॉलिटी और करंट अफेयर्स मैं ही करवाता हूँ। अब हुआ ऐसा कि लास्ट डे है ये। लास्ट डे किसका है? ईपीएफओ का हमारा लास्ट लेक्चर है ये, ठीक है, मेरी तरफ से जो इंडस्ट्रियल रिलेशन का है। और जैसे कि मैंने कल वाले लेक्चर में भी कहा था कि हम काफ़ी देर से इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है, और स्पेशली एग्ज़ाम इतनी बार डिले हुआ है, इतनी बार फ्रस्ट्रेशन भी देखी है हमने एस्पिरेंट्स में, और हम एक कारवां के साथ आ गए हैं फिफ्थ सितंबर में, ठीक है। तो अब हम क्वेश्चंस करेंगे, important questions for industrial relation EPFO, ठीक है। अब आपको करना कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करना है, थोड़ा सा देखना है, ठीक है। अभी हम कुछ खास कर भी नहीं सकते, ठीक है। We have reach that final stage कि अब एग्जाम पे आ गए हुए हैं, ठीक है। लास्ट में जब ये ख़त्म हो जाएगा तो छोटे सा एक संवाद भी कर लेंगे, क्योंकि संवाद ज़रूरी होता है, ठीक है। एग्ज़ाम से पहले तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो शुरुआत करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है, floor wages must be revised in minimum how many years? Two years, three years, four years, five years. अब देखिए दोस्तों, हमने ये सारा का सारा EPFO रिवीजन में मैंने करवाया भी हुआ था, तो आप देख सकते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है फाइव इयर्स, ठीक है दोस्तों, फाइव इयर्स इसका सही जवाब है। अब आगे देखते हैं क्यों, ठीक है। अब फ्लोर वेज क्या होता है? Floor wage is to be base remuneration, और वो कंप्यूट किया जाता है नंबर ऑफ फैक्टर्स पे, ठीक है जी, जो कि सारे के सारे जितने भी आपके स्टेट्स हैं उसको कंपाइल करते हैं और फिर देखते हैं कि कितना फ्लोर वेज होना चाहिए, कि बेसिक मिनिमम इतनी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। और ये क्या है, ये प्रोवाइड करता है स्टेट गवर्नमेंट्स को कि मैंडेटरली रिवाइज करना है मिनिमम वेज, कितने साल में? पाँच साल में आपको मिनिमम उसको रिवाइज करना है, ठीक है। मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि what percentage will be the bonus of an employ given by the employer? 8.33, 9.33, 10.33 या 8%। अभी देखिए दोस्तों, ये हमने जितने भी कोड्स करे थे, ठीक है, अगर आपने नहीं करे हैं तो आप जा सकते हैं ईपीएफओ रिवीजन में मैंने करवाए हुए हैं। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों हो जाता है, ठीक है, रीसेंट है, करंट अफेयर से भी रिलेटेड है, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसका सही जवाब क्या है, 8.33, ठीक है। अब है क्या ये, इसके बारे में देखते हैं। डिटर्मिनेशन ऑफ बोनस पे आते हैं कि सारे एम्प्लॉयज़ जिनकी वेजेस जो हैं एक, एक स्पेसिफिक, ठीक है, मंथली अमाउंट से जो एक्सीड करती है, ठीक है जी, वो जो है सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट जो है वो एंटाइटल करेगी उसको एनुअल बोनस के लिए। और बोनस किस लिए होता है, 8.33 उसके वेजेस का होता है या फिर 100 रुपये, जो कि भी, जो भी हायर है, ठीक है जी। इसके एडिशन में क्या है कि एम्प्लॉयर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे a part of gross profits among the employees, मतलब कि आपका जो एक ग्रॉस प्रॉफिट हो रहा है वो आपको एम्प्लॉयर्स में देना ही पड़ेगा, ठीक है जी, एम्प्लॉयज़ में देना पड़ेगा, माफ़ कीजिएगा, ठीक है। और ये क्या है, this will be distributed in proportion of annual wages, जो मतलब आपकी जो एनुअल वेजेस हैं उसके हिसाब से जो है आपकी प्रोपोर्शन में बनाएंगे, ठीक है। चलिए, और एम्प्लॉय क्या है वो मैक्सिमम कितना बोनस ले सकता है, बीस परसेंट जो है एनुअल वेजेस का ले सकता है मैक्सिमम बोनस, ठीक है। मूविंग ऑन, अगला क्वेश्चन क्या है कि list of aggregators are mentioned in which schedule of the code of social security, schedule five, schedule six, schedule seven या स्केड्यूल एट। अब देखिए दोस्तों, एग्रीगेटर क्या होता है, आपको मैंने वही ये देखिए दोस्त, जितने भी मैंने क्वेश्चंस बनाए हुए हैं ना, जितने भी मैंने अपने लेक्चर्स बनाए हुए हैं वहीं से निकाले हुए हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए एक रूल मैं आपको बताता हूँ एग्जाम का, अब तो आपका क्योंकि पाँच सितंबर को आ ही गया हुआ है, एक रूल क्या है, रिवाइज रिवाइज मोर, ठीक है। आपको ज़्यादा रिवाइज चाहिए होती है, ज़्यादा चीज़ें पढ़ेंगे तो उससे आपका पेपर निकालने का जो है बहुत कम हो जाते हैं चांसेस, ठीक है। तो ये जो अभी मैंने बोला है ना रिवाइज मोर, अभी तो वैसे नहीं करना चाहिए, I suggest कि आपको थोड़ा सा चिल करना चाहिए, लेकिन अगर आपने अपने जैसे पेन एंड पेपर में हर लेक्चर में बोलता हूँ कि पेन पेपर लीजिए और उस पर लिखते रहिए, अगर आपने अपने नोट्स बनाए हुए हैं उनको रिवाइज ज़रूर कीजिएगा, वहीं से आपके क्वेश्चंस निकलते हैं, ठीक है। तो अब इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है स्केड्यूल सेवन, ठीक है जी। अब दो हज़ार बीस का जो बिल था उसमें क्लियर क्लेरिफाई किया था कि जो गिग वर्कर्स हैं, गिग वर्कर्स जो आपके ओला, जोमैटो, ठीक है, जो थर्ड पार्टी हम बोलते हैं उसको गिग वर्कर्स बोलते हैं, ठीक है जी। और प्लेटफॉर्म वर्कर्स हैं, ठीक है जी, उनको फंड किया जाएगा। कैसे? एक कॉम्बिनेशन ऑफ कंट्रीब्यूशन होगा, किसका? सेंट्रल गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का और एग्रीगेटर्स। एग्रीगेटर्स क्या हो गया? थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी हो गया, ठीक है जी। और इस पर्पस के लिए बिल ने स्पेसिफाई करा है लिस्ट ऑफ एग्रीगेटर्स जो कि स्केड्यूल सेवन में है। स्केड्यूल से क्वेश्चन आपका बन सकता है, ठीक है। अब देखिए इसमें नाइन कैटेगरीज दी हुई है। देखिए राइडिंग, राइड शेयरिंग सर्विसेज हो गए, ओला हो गया आपका, ठीक है जी, फिर ऊबर हो गया, फिर आपके फूड हो गया, ग्रॉसरी हो गया, स्विगी भी आता है उसमें, जोमैटो भी आता है, मीडिया सर्विसेज को भी इंक्लूड किया है और ई मार्केट प्लेसेस को भी इंक्लूड किया हुआ है। क्या है ये? लिस्ट ऑफ एग्रीगेटर्स, ठीक है। अब इसमें क्या है, एनी कंट्रीब्यूशन, ऐसे जो थर्ड पार्टी आपके जो एग्रीगेटर्स हैं, जो भी एग्रीगेटर होगा उसकी कंट्रीब्यूशन होगी वो कितनी दी हुई है, may be at a rate notified by the government, ठीक है। गवर्नमेंट उसका जो है रेट बनाएगी, लेकिन उसका वन टू टू प्रतिशत जो है, एक से दो प्रतिशत जो है ऑफ एनुअल टर्नओवर जो होना चाहिए एग्रीगेटर का होना चाहिए, ठीक है। हाउएवर सच कंट्रीब्यूशन, ये देखिए वन टू टू परसेंट में तो होना चाहिए, लेकिन पाँच परसेंट से ऊपर एक्सीड नहीं करना चाहिए। किसका? Of the amount paid और payable by an aggregator to gig workers and platform workers, ठीक है। चलिए मूविंग ऑन, अब डेली वर्किंग आवर लिमिट क्या है? अब दोस्तों देखिए, आपने अगर एक्ट्स पढ़े हुए हैं, फैक्ट्रीज एक्ट है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है, बहुत सारे एक्ट्स हैं, वही ना इतना ज़्यादा सिलेबस था। अब डेली वर्किंग आवर लिमिट जो है वो आपको जो है, ये देखिए सिक्स आवर्स है, सेवन आवर्स है, एट आवर्स है, नाइन आवर्स है, तो ये अभी बिल्कुल रीसेंट है, ताज़ा ताज़ा है, करंट अफेयर्स से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है एट आवर्स, ठीक है। आपको अगर मिलता है इस प्रकार का क्वेश्चन, आपने सीधे सीधे आठ घंटे लगाने हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है, अब अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जो है, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या है, सिर्फ सेंट्रल ही नहीं, स्टेट भी हो सकती है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड करती है। अब अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जो है वो नोटिफाई करती है maximum daily work hours for workers, ठीक है जी, और मैक्सिमम लिमिट जो है एट आवर्स पर डे है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये देखिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन पे क्वेश्चन आया है, ठीक है। स्टेटमेंट्स दी हुई है। पहली स्टेटमेंट है कि नाइनटीन नाइनटीन पे क्रिएट हुआ है, दूसरी स्टेटमेंट है कि ये अंडर ट्रीटी ऑफ वर्साय पे क्रिएट हुआ है, और इसमें पूछा है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो देखिए आपने इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन अगर नहीं पढ़ा है देवी और सज्जनों, प्लीज़ अभी जाके थोड़ा सा पढ़ लीजिए, ठीक है। आप जाइए तो लेक्चर में भी दिया हुआ है, बट अगर लेक्चर नहीं देखना है तो वेबसाइट पे जाइए आईएलओ की, वहाँ पे जाके प्लीज़ पढ़ लीजिएगा। इसको, इस वाले टॉपिक को छोड़ के मत जाइएगा, ILO is very very important, ठीक है। लास्ट मिनट की चीज़ है, बोल रहा हूँ तो प्लीज़, ओके। चलिए अब देखिए इसके पहली स्टेटमेंट भी करेक्ट है, दूसरी भी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो both one and two are correct, ठीक है। अब इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं थोड़ी सी। देखिए उन्नीस सौ उन्नीस में part of treaty of Versailles जो था, जिसने कि वर्ल्ड वॉर वन एंड करी थी, ठीक है जी, इस पे रिफ्लेक्ट किया था belief of universal and lasting peace, ठीक है जी, जो कि सिर्फ और सिर्फ एकम्प्लिश हो सकती है सोशल जस्टिस पे, ठीक है। और क्या कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आईएलओ जो था वो उन्नीस सौ उन्नीस में किया गया था, किसने, लेबर कमीशन में, और सैमुअल गॉम्पर्स जो हैं head of the American Federation of Law, उन्होंने ये किया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए ट्रीटी ऑफ वर्साय के ऊपर क्वेश्चन आ गया। अब देखिए दोस्तों इस पे पूरा क्वेश्चन आप देख लीजिए, ठीक है। इसमें पूछा है कि ट्रीटी ऑफ वर्साय एक पीस डॉक्यूमेंट था, वो किस किस के बीच में साइन हुआ है। अब आप बोलेंगे सर ये तो वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन है, यहाँ पे क्यों आया है, ठीक है, आप बोल सकते हैं। लेकिन अभी अभी हमने क्या करके देखा, आईएलओ, आईएलओ में क्या दिया हुआ था, ट्रीटी ऑफ वर्साय। यूपीएससी का कभी भरोसा नहीं करते हैं, ठीक है, you should always be open with three sixty degree, ठीक है जी। तो इसमें क्या है, इसका सही जवाब क्या है, imperial Germany and allied power, ठीक है। अब देखिए ट्रीटी ऑफ वर्साय क्या था, एक पीस डॉक्यूमेंट हुआ था किसके बीच में, इंपीरियल जर्मनी और अलाइड पावर, कब, अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। और ट्रीटी जो है उसने एंड की थी क्या, वॉर एंड की थी किसके बीच में, जर्मनी और अलाइज के बीच में उन्नीस सौ चौदह, ठीक है जी, और वर्ल्ड वॉर वन को ख़त्म कर दिया था, ठीक है। और ट्रीटी का नाम क्यों ट्रीटी ऑफ वर्साय क्यों है कि ये पैलेस ऑफ वर्साय में हुई थी जहाँ पे ये साइन हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब बॉम्बे मिल्स हैंड एसोसिएशन कब बनाई गई थी, ठीक है, ये आपके चार ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन भी क्यों आया है, मैंने आपको जब रिवीजन सीरीज कर रहा था मैंने बोला था इंडस्ट्रियल रिलेशन, अब ये एक इत्तेफाक की भी बात हो सकती है क्योंकि यूपीएससी का सिलेबस काफ़ी बड़ा है तो हमें एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि कहाँ से है, लेकिन अगर स्मार्ट वर्क हम थोड़ा सा यूज़ करें तो इत्तेफाक की बात ये है कि मॉडर्न हिस्ट्री और आपका जो इंडस्ट्रियल रिलेशन है बहुत ज़्यादा साइमल्टेनियसली चल रहा है, साथ में वर्ल्ड हिस्ट्री भी चल रही है, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि एटीन नाइनटीन सेंचुरी में वर्ल्ड में काफ़ी चीज़ें हो रही थी, कहीं पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही थी, यूरोप में कुछ चीज़ें हो रही थी, साथ में इंडिया में भी बहुत चीज़ें हो रही थी, ठीक है। और ये एडवेंट थी किस चीज़ की, हमारे लेबर रिफॉर्म्स की। तो Bombay hill, Bombay mill hand association ये कौन से साल में बनाई गई थी, ठीक है दोस्तों, इसका सही जवाब है 1890, इसका सही जवाब है 1890। अब इसके बारे में देखते हैं। देखिए 24 अप्रैल 1919 में रेस कोर्स ग्राउंड था, ठीक है जी, बॉम्बे में, उसमें विटनेस किया था, एक पब्लिक मीटिंग हुई थी जिसमें कि 10,000 वर्कर्स थे। और ये किसने ऑर्गेनाइज की थी, नारायण मेघाजी लोखंडे। तो ये देखिए यहाँ से अगर आपका क्वेश्चन बन सकता है, या तो आपसे ईयर पूछ लेंगे या फिर आपसे क्या पूछेंगे, नाम पूछेंगे। और उनको हम क्या कहते हैं, या से आपसे एक और चीज़ भी पूछ लेंगे, who is the father of Indian trade movement. देखिए who is the father of Indian trade movement, Narayan Meghaji Lokhande, ठीक है। अब इस मीटिंग में जहाँ पे बहुत ज़्यादा विमेन वर्कर भी थे वो भी रिपोर्टेड थे, जिन्होंने क्या कहा था, they have made an interesting speeches, ठीक है जी, महिलाओं ने काफ़ी इंटरेस्टिंग स्पीचेस दी थी और ये बहुत ही एक नोटेबल पब्लिक गैदरिंग मानी जाती है, ठीक है जी। और ये लोखंडे साहब ने इसको इकट्ठा किया था, ठीक है जी। और उसके बाद बॉम्बे मिल हैंड एसोसिएशन बनाया गया था, फर्स्ट लेबर ऑर्गेनाइजेशन 1884, लेकिन अगर आपको ऑप्शन आए तो 1890 होगा, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि थ्योरी बेस्ड ऑन सर्वोदय जो है, ये हमारे पास चार क्वेश्चंस हैं, चार ऑप्शंस हैं। अब ये चार ऑप्शंस में आपको देखना है कि सर्वोदय की थ्योरी जो है किसने दी है। सर्वोदय तो आपको पता ही है, हिंदी नाम है, किसने दी है, महात्मा गांधी ने दी है। देखिए जी, यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक महात्मा गांधी रहते हैं, ठीक है। तो इसके साथ एक और क्यू है, आपको पता है मैं हर चीज़ में क्यू देता हूँ। क्यू ये है मॉडर्न हिस्ट्री में प्लीज़ गांधी जी के लिए आप रिवाइज़ कर लीजिएगा अगर आपने पढ़ा हुआ है अच्छे से, ठीक है। नई चीज़ मत पढ़ना अभी इस टाइम पे सजेस्टेड नहीं है, लेकिन गांधी जी को ज़रूर पढ़ लेना, मॉडर्न हिस्ट्री में वहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या है, महात्मा गांधी, ठीक है। अब ट्रस्टीशिप थ्योरी कहते हैं इसको, बेसिकली ट्रस्टीशिप थ्योरी कहते हैं, जो कि महात्मा गांधी ने दी थी और ये सर्वोदय इस पे बनी थी, जिसका मतलब क्या है, हारमोनी, ठीक है जी। गांधी जी ने एडवोकेट करी थी ट्रस्टीशिप, ठीक है। तो अगर आपको ट्रस्टीशिप थ्योरी के नाम भी देते हैं तो ये गांधी जी का है, ठीक है। सर्वोदय हिंदी का नाम है, लेकिन ट्रस्टीशिप इज ना इंग्लिश नेम, ठीक है जी। और ये किस प्रिंसिपल पे बेस्ड थी, ये प्रिंसिपल पे बेस्ड थी कि ऑल पीपल हैविंग मनी और property hold it in trust for society, society के लिए वो काम करते हैं, उन्हीं के लिए करते हैं, ठीक है जी। और सोसाइटी को रिगार्डेड किया था किस तरीके से, as a donor to individual, ठीक है जी। और accordingly latter is required to share a part of his acquired wealth, मतलब कि आपकी जो वेल्थ है, आपकी जो संपत्ति है, वो सोसाइटी में आपने बांटनी है, किस चीज़ के लिए, म्यूचुअल बेनिफिट के लिए। अब दोस्तों इसके साथ एक और चीज़ आपने निकालनी है, मैं पॉलिटी की क्योंकि हमने मैंने करवाए हुए हैं, directive principle of state policies, Gandhian, Gandhian जो है प्लीज़ कर लीजिएगा, ठीक है। Gandhian directive principle of state policies, यहाँ से ये मैच ज़रूर करेगा, ठीक है जी। और अगर आपने गांधीयन उठा लिया है तो please seventy third and seventy fourth amendment act जो है वो भी कर लीजिएगा, ये भी ज़रूरी है। वो क्यों है, देखिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल में गांधी जी ने, अब जब निकालोगे कि गांधीयन में क्या क्या है, वहाँ से क्वेश्चन बनने के काफ़ी चांसेस हैं। और इंडियन पॉलिटी में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से भी आते हैं, ठीक है क्वेश्चन। ये यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक रहता है, ठीक है। मूविंग अहेड, अब इस डॉक्ट्रिन के अकॉर्डिंग क्या है कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जिनके पास, जो कि सोशियो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन माने जाते हैं, जो कि एक ट्रस्ट कॉरपोरेशन की तरह माने जाते हैं, उनको बोलते हैं कि अपनी जो शेयर होल्डिंग है उनको डाइल्यूट डाइल्यूट करें, मतलब कि बांटो यार, ऐसा भी क्या हो गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पूछा है गया है कि who wrote the book titled a history of trade unionism in United States in 1922, Sandbaum, Karl Marx, Perelman, Robinson. ठीक है, आपके पास ये चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है पर्लमैन, ठीक है। बुक्स पे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, चांसेस हैं। तो देखिए अब पर्लमैन जो है वो क्या थे, एक इकोनॉमिस्ट थे, यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन में, USA was a associate of Commons, ठीक है जी, हाउस ऑफ कॉमन्स में वो एक एसोसिएट भी थे, ठीक है जी। और उनकी बुक में जो कि जिसका नाम है a history of trade unionism in USA, उन्होंने आर्ग्यू क्या किया था कि स्कैसिटी कॉन्शियसनेस है, ठीक है जी। और उन्होंने बोला था कि बाय शेयरिंग जॉब्स अपॉर्चुनिटी, ठीक है जी, उन्होंने जॉब्स अपॉर्चुनिटी को शेयर करने के लिए अमेरिकन यूनियनिज्म के ऊपर बात करी थी। पर्लमैन की थ्योरी जो एट्रीब्यूट क्या करती थी, emergence of trade unionism to scarcity of consciousness of worker, जिसमें क्या इंप्लाई किया जाता था कि economic pessimism of manual group के बारे में बात करी है, ठीक है। उन्होंने क्या प्रपोज किया था कि यूनियन और कलेक्टिव बार्गेनिंग को जो क्या है एक सेंशुअल कंपोनेंट होते हैं, जो आपके जो संगठन है, ठीक है, आपके जो इंडस्ट्रीज से रिलेटेड यूनियन है, ठीक है जी, और कलेक्टिव बार्गेनिंग है, उसका एक बहुत ही बड़ा ज़्यादा क्या है डेमोक्रेटिक सोसाइटी में एक कंपोनेंट है, ठीक है जी, वही बात कर रहे हैं। और वर्कर्स को क्या करना चाहिए, उनको ऑर्गेनाइज करना चाहिए यूनियंस में और उनको एंगेज करना चाहिए क्लास स्ट्रगल किसके अगेंस्ट, एम्प्लॉयज़ के, ठीक है जी। तो क्लास स्ट्रगल के ऊपर कर सकते हैं। तो पर्लमैन के साथ साथ आप मार्क्स के बारे में भी रिवाइज थोड़ा सा कर सकते हैं अगर आपने पढ़ा है, नई चीज़ नहीं पढ़नी है अभी, ठीक है दोस्तों।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि who was the founder of Hind Mazdoor Sabha. ठीक है जी, हिंद मजदूर सभा के लिए करे हैं Mahatma Gandhi, R S Ruikar, Lala Lajpat Rai, none of the above. अब इसमें से अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मोस्टली आप महात्मा गांधी करेंगे, बट नहीं जी, और लाला लाजपत राय जी ये भी नहीं है, इसमें आर एस रुइकर हैं। ठीक है जी, हिंद मजदूर महासभा आर एस रुइकर। अब इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार में देखते हैं कि ये क्वेश्चन बन सकते हैं। अब हिंद महासभा जो थी, एम एच एस जो थी, ये हावड़ा में वेस्ट बंगाल में उन्नीस उनतीस दिसंबर 1948 को की गई थी। किसके साथ? सोशलिस्ट और फॉरवर्ड ब्लॉक फॉलोअर्स और इंडिपेंडेंट यूनियनिस्ट ने की थी। ठीक है जी, Bengalis are very very way ahead of their times. ठीक है जी, तो वहाँ पे हुई थी। और इसके जो फाउंडर्स थे उसमें कौन कौन थे? हमारे बसवंत सिंह साहब थे, ठीक है जी, बसवंत सिंह साहब थे, अशोक मेहता थे, आर एस रुइकर थे, मनीबेन कारागर थे, थे शिवनाथ बैनर्जी थे, आर ए खरीकर थे, थे ठीक है जी, टी एस रामानुजम थे, फिर आपके वी एस माथुर थे, जी जी मेहता थे और आर एस रुइकर जो थे वो प्रेसिडेंट बनाए गए थे और अशोक मेहता जो थे जनरल सेक्रेटरी। ठीक है जी, तो इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, एज इन पढ़ने के लिए रिमेंबर कर लीजिएगा नाम थोड़े से, मतलब आपको पता होना चाहिए कि आपको एच एम एस के बारे में पूछा जाए तो आप ढंग से इसको टिक कर सकते हैं। ठीक है जी, अब एच एम एस ने एब्जॉर्ब किया था, H M S absorb the Royalist Indian Federation of Labour and the Hind Mazdoor Panchayat. अब ये जो आपकी जो roy Royalist Indian Federation of Labour थी और हिंद मजदूर पंचायत थी, इसको एब्जॉर्ब कर लिया, इकट्ठे कर लिया और 1948 में इन्होंने ऑब्जर्व कर लिया था। और सोशलिस्ट ने क्या किया था, by by leaving socialist by socialist leaving the increasingly communist dominated, मतलब कि इसमें से सोशलिस्ट निकल गए थे और कम्युनिस्ट पास आ गए थे। ठीक है जी, और मार्च 1949 में क्या हुआ था, एच एम एस ने क्लेम क्लेम कर दिया था कि इसके 380 एफिलिएटेड विद यूनियंस हैं, किसके साथ, एक combined membership of six lakh one eighteen thousand eight zero two. ठीक है, देखिए मूविंग अहेड, अगला क्वेश्चन क्या है कि फर्स्ट नेशनल लेबर कमीशन जो है वो कौन से ईयर में एस्टैब्लिश हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आपके ये ऑप्शंस दिए हुए हैं। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है 1966। 1966 में first national labour commission establish हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अब देखिए क्या है, फर्स्ट नेशनल लेबर कमीशन जो है 24 दिसंबर 1966 किसके चेयरमैनशिप के अंतर्गत हुई थी, जस्टिस पी बी गजेंद्र गरतर। ठीक है जी, इनके अंदर हुई थी, इनके अंतर्गत हुई थी। और इनका ऑब्जेक्टिव क्या था, was to study and review the living conditions, किसकी, living conditions of labour and labour legislation since 1947। मतलब कि 1947 के बाद देखिए कितनी देर बाद 1966 में फर्स्ट लेबर कमीशन बनाया गया था और इन्होंने देखना था कि क्या हालत हुई है, हमारे लेबर लेजिस्लेशन क्या है और क्या चीज़ें हैं। अब इसकी रिकमेंडेशन क्या थी फर्स्ट नेशनल लेबर कमीशन की, ठीक है जी, इसमें कहा था कि आपको काफ़ी ज़्यादा लेबर, ये लेबर नहीं है सॉरी, लेबर लॉज को आपको चेंज करना है, जिसमें कि including the work of work मेंस कंपेंशन कंपनसेशन एक्ट 1923 और इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 में चेंजेस लाने की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ऑल इंडिया ट्रेड कांग्रेस कौन से ईयर में फाउंड हुआ था, ठीक है। देखिए दोस्तों ये इंडियन कंटेक्स्ट के क्वेश्चन है और हिस्टोरिकल क्वेश्चन है, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है दोस्तों, इसके बहुत बहुत चांसेस हैं। तो इसका सही जवाब क्या है? 1920। इसका सही जवाब है 1920। अब देखिए इसके बारे में क्या है कि all India trade union Congress जो है ये फर्स्ट यूनियन इन इंडिया था, ये थे first trade union in India था जो कि 1920 में बॉम्बे में बनाया गया था। किसने? Lala Lajpat Rai as its first president. तो मतलब कि आपसे पूछा जाए कि all India trade union Congress के प्रेसिडेंट कौन थे? लाला लाजपत राय। यहाँ से क्यों ले सकते हैं, क्यों लेना, क्या लेना है आपने मॉडर्न हिस्ट्री में लाला साहब के बारे में ज़रूर पढ़ना। महात्मा गांधी हो गए हमारे और लाला लाजपत राय हो गए हमारे, ठीक है दोस्तों। अब देखिए 1945 तक कांग्रेसमैन, सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट ने इकट्ठे काम किया था। फिर उसके बाद ए ए I T U C के अंतर्गत ये आपके कांग्रेसमैन भी थे, सोशलिस्ट भी थे और कम्युनिस्ट भी थे, इन्होंने इकट्ठे काम किया, लेकिन सब्सिक्वेंटली यूनियन स्प्लिट अप हो गया था क्योंकि पॉलिटिकल आइडियोलॉजी जो थी वो डिफरेंट थी, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, it has been associated with communist party of India, मतलब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के साथ चलेंगे, मतलब आगे चलो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तेरहवां क्वेश्चन है कि which section of factories act talk about workers participation in safety management, workers participation in safety management के बारे में, ठीक है जी। सेक्शन 39 है, सेक्शन 40 है, सेक्शन 41 है, सेक्शन 42 है। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है सेक्शन 41। इसका सही जवाब है सेक्शन 41 में क्या बात करता है। अब देखिए सेक्शन 41 कहता है कि जो ऑक्यूपायर है, ऑक्यूपायर आपको पता ही है, या जो आपका मैनेजर हो सकता है या तो आपका जो मालिक है फैक्ट्री का, ठीक है जी। हर फैक्ट्री में क्या कहेगा कि where a hazardous process takes place, जहाँ पे कि एक हैजार्डस प्रोसेस टेक प्लेस करता है या फिर जहाँ पे हैजार्डस सब्सटेंस यूज़ किया जाता है या फिर हैंडल किया जाता है, वहाँ पे एक सेफ्टी कमेटी बनाई गई जिसमें कि equal number of representative of workers और मैनेजमेंट, मतलब इक्वल नंबर ऑफ वर्कर्स और मैनेजमेंट होंगे। और वो क्या करेंगे, to promote cooperation between workers and management in maintaining proper safety and health of the worker. तो ये उसके बारे में बात करता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए अब ये चौदहवां क्वेश्चन जो है इसमें क्या है कि कौन सा ऐसा आर्टिकल है, which of the following articles of Indian constitution, अभी फैक्ट्री एक्ट्स में आया था, अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है जी, जो इसके बारे में बात करता है, talks about the participation of workers in management of undertaking, establishment और other organisation engaged in any industry. कौन सा है? Article 43A, article 43B, article 43C, article 43D। तो चौदहवें क्वेश्चन का क्या आंसर है? आर्टिकल 43 ए, ठीक है। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन भी है, इंडस्ट्रियल रिलेशन भी है, पॉलिटी भी है, साथ साथ ही चल रहे हैं और हिस्ट्री भी चल रहे हैं, इसीलिए ये जो एग्ज़ाम है बहुत ही यूपीएससी आप देखेंगे डायनेमिक्स बहुत अच्छे हैं इसके, ठीक है दोस्तों। अब देखिए 43 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, इसमें कहता है कि पार्टिसिपेशन, इसका टाइटल दिया हुआ है participation of workers in management of industry. इसमें क्या कहता है, ये रीड करता है कि the state, the state shall take steps by suitable legislation और इन अदर वे, क्या सिक्योर करेगा, पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स, ठीक है जी, पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स होगी इन मैनेजमेंट ऑफ अंडरटेकिंग्स, ठीक है जी, एस्टेब्लिशमेंट और other organisation engaged in any industries. तो ये 43 ए आपको याद रखना है और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि 43 ए कौन से वाले सेक्शन में है और कौन से पार्ट में आता है। डी से स्टार्ट होता है इसका नाम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इसमें क्या क्या है कि आर्टिकल जो है ये कौन से एक्ट से आया था, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976, ठीक है जी दोस्तों। तो आपको पता है कि forty second amendment act mini constitution के नाम से भी जाना जाता है। प्लीज़ फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट कर लीजिएगा, मैं हाथ जोड़ रहा हूँ आपके आगे, ठीक है, कर लीजिएगा, एज एन रिवाइज ज़रूर कर लीजिएगा, अभी नई चीज़ मत पढ़िएगा। लेकिन यूजुअली यही होता है कि एज अ टीचर जब हम बात कर रहे होते हैं हमें पता है कि अच्छा ये वाली चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे तो एग्जाम में होता ही है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें बार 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 दिख रही होती तो ये लाइक कि प्लीज़ कर ले लीजिएगा, आपको अगर वो क्वेश्चन टकरता है तो आपका ही भला होगा, ठीक है। मूविंग ऑन, अब देखिए इसमें इस आर्टिकल में स्टेट ने क्या कन्फर किया हुआ है, the state has conferred with the powers to bring suitable legislation, suitable legislation होनी चाहिए, ठीक है, और apply some other way to promote, किस चीज़ की प्रमोशन होनी चाहिए, workers participation in management of industrial undertakings, ठीक है दोस्तों। चलिए, और इस आर्टिकल में ये क्या है कि पार्ट सिक्स जो है, देखिए मैंने तो ये आंसर डाल ही दिया हुआ था, चलो कोई नहीं। देखिए पार्ट सिक्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है जिसमें कि directive principle of state policy, तो देखिए मैंने आंसर भी डाल दिया हुआ है, अब तो प्लीज़ पढ़ लीजिएगा, ठीक है। क्या पढ़ना है आपने, directive principle of state policies और forty second constitutional amendment act. Moving on, अगला क्वेश्चन है पंद्रहवां क्वेश्चन क्या है, which of the following articles of Indian constitution. आप बोलेंगे सर ये पॉलिटी का है या इंडस्ट्रियल रिलेशन का है, को रिलेशन है दोस्तों, ठीक है। पॉलिटी और इंडस्ट्रियल रिलेशन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्रियल रिलेशन और labour laws is nothing but आपके जो कॉन्स्टिट्यूशन हमारे संविधान में चीज़ें दी हुई हैं उसी से ही डिराइव करके नई नई चीज़ें बनाई हुई हैं, ठीक है। और क्योंकि ये जर्नलाइज्ड पेपर है, ठीक है दोस्तों, एक होता है आपके स्पेशलाइज्ड पेपर्स यूपीएससी के, जैसे कि आपके जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, जीएसआई का पेपर है, वो आपका स्पेशलाइज्ड पेपर है, आपके जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट मैटर है, वहाँ से आपके क्वेश्चन आते हैं। लेकिन आपको पता है कि यूपीएससी ने एलिजिबिलिटी बनाई हुई है कि कोई भी ग्रेजुएट इस एग्जाम को दे सकता है, इसका मतलब है इस इज़ अ जर्नलाइज्ड पेपर, ठीक है। उसमें आपको सेक्शन ज़रूर दिया है, लेकिन वो सेक्शन इस तरीके से नहीं बनाया होगा कि बहुत ही टफ हो जाए।
बाकी आप कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं फिफ्थ सितंबर के बाद सर आप तो जर्नलाइज बोल रहे थे कुछ और आ गया, या फिर ये भी बोल सकते हैं कि सर आपने जो क्वेश्चन कराए थे सर वही आए। तो फिंगर्स क्रॉस्ड। चलिए अब देखिए इसमें क्या है कि कौन सा article of Indian constitution talks about probation of employment in children in factories. ठीक है जी, आर्टिकल 21, आर्टिकल 22, आर्टिकल 23, आर्टिकल 24। ठीक है जी, तो पंद्रहवें का आंसर क्या है? आर्टिकल 24। 24 में बात करता है, 24 में क्या बात करता है कि आपकी ये बात करता है probation of employment of children in factories. ठीक है जी, याद रखिएगा। चलिए मूविंग ऑन, अगला क्वेश्चन है कि कौन सा जो है, कौन सा सेक्शन है ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 जिसमें पावर दी है स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को ताकि वो रिकग्नाइज कर सके ट्रेड यूनियन और federation of trade union at centre as well as state level. Current affair से क्वेश्चन है दोस्तों, रिसेंटली ही, मतलब रिसेंटली एज इन 2020 में ही ये चीज़ हुई है। हाईली चांसेस है कि ये क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके आपके ये सेक्शंस दिए हुए हैं। ठीक है जी, तो सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर क्या है? सेक्शन टेन ए। ठीक है जी, सेक्शन टेन ए है। अब टेन ए क्या बोलता है कि Indian trade union act 1926 provides only for for only registration of trade union basis on 12 central trade union. ठीक है जी, अब क्या हुआ, अमेंडमेंट हो गई है एक। ठीक है जी, अमेंडमेंट में क्या इंसर्ट किया है सेक्शन टेन ए, जिसमें कहा है कि ये प्रिंसिपल एक्ट क्या क्या, क्या कहता है कि power of centre and state government ताकि वो रिकग्नाइज कर सके ट्रेड यूनियंस और federation of trade union at central as well as state level. ठीक है दोस्तों, चलिए मूविंग ऑन, सेवनटीन्थ क्वेश्चन क्या कहता है कि विच ऑफ द, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following services, कौन सी सर्विसेज जो हैं उसको इंक्लूड किया गया है public utility services recently. Recently का मतलब है 2020 या 2019, मतलब एग्जाम के बाद ये चीज़ हुई थी और करंट अफेयर से रिलेटेड है। ठीक है जी, banking services, hospitality industry, transport industry, none of the above. Industrial और लेबर लॉज से रिलेटेड है तो ये तो है। देखिए इसमें बैंकिंग सर्विसेज है, ठीक है, बैंकिंग सर्विसेज से रिलेटेड है। अब देखते हैं क्या है ये बेसिकली। ठीक है जी, अब गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर किया था कि बैंकिंग सर्विसेज को पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज है, कि इसको सिक्स मंथ्स के लिए किया था, मतलब कि अक्टूबर 21 तक, मतलब स्टिल इट्स वैलिड। ठीक है जी, और ये हुई थी तो क्वेश्चन आ सकता है। और इसमें क्या है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंतर्गत जो प्रोविजन था उसके अंतर्गत किया हुआ है। ठीक है जी, अब इसमें क्या है कि इन्होंने बैंकिंग सर्विसेज को इस इस प्रोविजन क्या कहा है, इसके अंतर्गत क्या कहा है कि बैंकिंग सेक्टर जो है वो स्ट्राइक्स नहीं देखेगा, मतलब कि आप स्ट्राइक्स नहीं कर सकते। क्यों? अब देखिए कि कोविड नाइन्टीन चला हुआ है, ठीक है जी, तो आपका जो अप्रैल 21 से है, मतलब स्ट्राइक्स नहीं कर सकते, इसको पब्लिक यूटिलिटी में डाल दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, अब इस सर्कुलर में डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज ने क्या कहा था कि लेबर और एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री के थ्रू ये पहुंचा गया था, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री के थ्रू। तो इंपॉर्टेंट हो गया कि बैंकिंग इंडस्ट्री को पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज बनाया गया है सिक्स मंथ्स के लिए, और क्यों? कोविड की वजह से।
ठीक है जी, ये कोविड की वजह से बनाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? To implement schemes from grass root level which of the following portal, ठीक है जी, which of the following portal was released by ministry of labour and employment? Portal Santusht, portal Shramik, portal Kalyan, none of the above. तो एटीन्थ का क्या है? संतुष्ट। श्रमिक मत कर दीजिएगा, कल्याण भी मत कीजिएगा, संतुष्ट है इसका, संतुष्ट इसका सही जवाब है। ठीक है, अब संतुष्ट क्या है? ये है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मॉनिटरिंग सेल। ठीक है जी, इम्प्लीमेंटेशन करना है किस चीज़ के लिए इसने और किसने किया हुआ? Office of ministry of state independent charge जो है लेबर एम्प्लॉयमेंट, जनवरी 2020, इंपॉर्टेंट हो गया। ठीक है जी, 2020 से है। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है संतुष्ट का? इसका ऑब्जेक्टिव है ताकि प्रमोट करना है ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, इफेक्टिव डिलीवरी किसकी? पब्लिक सर्विसेज की, मतलब कि पारदर्शिता होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, इफेक्टिव डिलीवरी होनी चाहिए पब्लिक सर्विसेज की, और पॉलिसीज़ और स्कीम्स की जो है इम्प्लीमेंटेशन अच्छे तरीके से हो। और ministry of labour of employment चाहता है कि ग्रास रूट लेवल से एक कांस्टेंट मॉनिटरिंग हो। ठीक है दोस्तों, अब पब्लिक ग्रीवेंसेस के लिए क्या है? Centralised public grievances redressal and monitoring system है। ठीक है जी, जो कि ऑलरेडी एक फंक्शनल पोर्टल बना हुआ है, लेकिन संतुष्ट आपका एक पोर्टल है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है ESMA act stands for A B C, आपके ये चार ऑप्शन है, essential services maintenance act, equal service maintenance act, essential services monopoly act, essential services morbidity act. तो इसका सही जवाब क्या है? Essential services maintenance maintenance act. अब बेसिकली दोस्तों क्या है कि काफ़ी ऐसे एक्ट हैं जिसमें कि आपकी जो एसेंशियल सर्विसेज हैं, एसेंशियल सर्विसेज में क्या आ गया? आपकी ट्रांसपोर्ट हो गई, ठीक है जी, आपकी क्लीनिंग हो गई, डॉक्टर्स हो गए। अब क्या है, डॉक्टर्स का जिक्र क्यों कर रहा हूँ कि कुछ साल पहले क्या हुआ था, कुछ साल पहले कि अरविंद केजरीवाल जी की सरकार में डॉक्टर स्ट्राइक पे चले गए थे, तो उन पे एस्मा एक्ट लगाया गया था। और अमूमन केजरीवाल जी की सरकार में एस्मा काफ़ी बार किया क्योंकि आपकी एमसीडी के वर्कर्स भी चले गए थे, ठीक है जी, उन पे भी एस्मा एक्ट लगाया गया था कि आप वापस जाओ, आप एसेंशियल सर्विसेज में आते हो। तो एस्मा एक्ट जो है एसेंशियल सर्विसेज मेंटेनेंस एक्ट है। ठीक है दोस्तों, देखिए अब बीसवां क्वेश्चन क्या है, which of the following DPSP talks about giving children opportunity and facility to develop in a healthy manner? Article 39A, 39F, 39C, 39D। तो बीसवें क्वेश्चन का क्या जवाब है? 39F। ठीक है जी, ये इसका जवाब है। ठीक है, तो ये क्या कहता है, 39F इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कहता है कि children are given equal opportunity and facility to develop in healthy manner. ठीक है जी, उनको हेल्दी मैनर में करना चाहिए in conditions of freedom and dignity. ठीक है जी, और childhood and youth are protected against exploitation and against moral and material abandonment. ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसी के साथ अब थोड़े सा बात कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, बात ये है कि कल आप थोड़े दिन में फिफ्थ सितंबर को आपका पेपर है। ठीक है, अब आपको घबराना नहीं है। ठीक है, घबराना इसलिए नहीं है कि अमूमन क्या होता है, जब मैं अपने टाइम पे एग्ज़ाम देता था मैं बहुत ज़्यादा घबराता था, ठीक है, और घबराते थे ऐसे कि हाथ पांव फूल जाते थे। काफ़ी आपके काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे, ठीक है, काफ़ी एस्पिरेंट्स ऐसे होंगे कि जिन्होंने इस एग्ज़ाम के लिए देखा होगा कि यार ये एग्ज़ाम मेरी लाइफ चेंज कर सकता है, ठीक है, या फिर मुझे इस एग्ज़ाम की बहुत ज़रूरत है, फैमिली में प्रॉब्लम है, मुझे आत्मनिर्भर होना है, मुझे इंडिपेंडेंट होना है, और बहुत ज़्यादा थॉट्स चलते हैं और वो थॉट्स बाय द टाइम बढ़ते जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपका देखिए एक पर्टिकुलर टाइम पे रखा गया था एग्ज़ाम, कैंसिल हुआ और बहुत ही लंबा चला गया, तो उस आपकी फ्रस्ट्रेशन मैं समझ सकता हूँ। लेकिन उस फ्रस्ट्रेशन के साथ साथ आपके क्या है कि आपकी स्ट्रेस और एंग्जाइटी भी बढ़ जाती है, और वो स्ट्रेस और एंग्जाइटी आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। क्यों? देखिए, मैं यहाँ पे शाहरुख खान बन के ये नहीं बोलने वाला हूँ कि आपके पास 120 मिनट है, उसमें आप जाइए और कर लीजिए। That's not how it is. Examination hall में जाइए, शांत रहिए, पानी की बॉटल रखिए, इस टाइप की आप वॉच रख सकते हैं, ठीक है जी, बिल्कुल सिंपल वॉच, और सांस लेते रहिए। इट्स एन एग्ज़ाम, ठीक है जी। एग्ज़ाम बनाने वाले भी जो हैं वो भी इंसान हैं, जो इंटरव्यू लेंगे वो भी इंसान है, ठीक है जी, और इंसान ने बनाया तो इंसान ही क्वालिफाई करेगा, ठीक है। जो भी इस वीडियो को देख रहा है, आपको पता है you just need one seat for yourself, ठीक है जी। आपको पता है आपने कितनी तैयारी करी है, भगवान से प्रे कीजिए, मैं भी आप सबके लिए प्रे करूँगा। एंड आई होप कि Sleepy Classes के जो हमारे साथ इतने बच्चे जुड़े हुए हैं, एस्पिरेंट्स जुड़े हुए हैं, वो हमारा नाम रोशन करें, ठीक है। और मेरी तरफ से बहुत बहुत ऑल द बेस्ट आपके लिए, ठीक है। और जाइए, झंडे गाड़ के आइए, स्टे काम, स्ट्रेस फ्री, और मिलते हैं। Take care, bye bye.